नमस्कार दोस्तों स्वागर है आप सभी का तेकिराच यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने पर सिस्टेम स्टोरेज प्रॉब्लम सॉल्फ कैसे कर सकते हैं तो दोस्तों यहाँ पर कभी कभी क्या हो जाते हैं सिस्टेम स्टोरेज फूल हो जाते हैं ठीक है और वो एमटी होने के नाम नहीं रहते हैं तो दोस्तों कैसे कैसे करके आपको सिस्टेम यहाँ पर जो जूस्ट करना हे यह यह यहां पर जो ही डेक कर सके तरह टेगी फोलो कीजिए फोलो करने के बात दोस्तों यहां पर आपका जो राइनर सरेच है ट अर।्फ हूं इसका भी уж 들어가 sis और शानी से वी तो चलिए वीडियो को बिना देर के वए शुरू करते हैं शुरू करने से पहले अगर अगर अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकोन को क्लिक जरू करें यह यह आप उनलाइन पेसा का मुझा चाते हैं एलिरी पर जाके डिलेट करना है काफी नहीं है आप त्रस्ट बिंट वगरा सबसे जाके डिलेट करने जिएगा क्योंकि दोस्तो यहां पे आप जब जाते हैं तो आपको एक ट्रस्ट बिंट मिलेगा आपके अलबाम के अंदर पे एलबाम के अंदर पे दोस्तों आपको जीतने वे अप्लिकेशन उसमें डेटा कंजूम करते रहते हैं ठीक है तो आप यहाँ पर एप्लिकेशन को अनिस्टोल कीजिए और सारी साथ दोस्तों अगर आप कुई भी बैड अप्लिकेशन इंस्टोल कर रखा है डिवाइस के अंदर पे तो उसको भी क्लीन आप जरूब से कर देना और एबाउट फोन पर जाके दोस्तों आप सबसे प आप कर सकते हैं ठीक है डूप्लिकेशन जीतना भी फाइल वगर आप वहाँ से क्लीन आप कर सकते हैं फ्रीआप स्पेस पर क्लिक करके भी दोस्तों आप यहाँ पर खेश को क्लियर कर सकते हैं बहुत सारे खेश आपका क्लियर हो जाएगा तो आप यह सब कर सकते हैं यहाप पर ठीक है सारी साथ दोस्तों आपका mobile software update नहीं है तो mobile software को update जरू से कर लेना क्योंकि दोस्तों software update नहीं रहेगा तो storage में भी problem करते रहे हैं ठीक है तो बस दोस्तों यहाँ पर आपको करना क्या होगा इतना ही करना है ठीक है free app space करना होगा अगर storage का problem हो रहा है बेर application को पहले तो अनिस्टल कीजिए अन्यूस application अनिस्टल कीजिए फाइल वगरा अनिस्टल कीजिए और device के cache वगरा को अनिस्टल कीजिए ठीक है सारी साथ दोस्तों यहाँ पर में आपको ले ठीक है अगर है तो यहाँ पर हम देख लेगे तो यहाँ पर दोस्तों कोई भी ट्राश नहीं है तो बस दोस्तों आपको इतना कर ले देते तो उन पर आपको क्या करना है सारे Фाइल को आप जो है Google राफ पर सेंड कर दिजिए और उसके बाद उसका इस्पेस पुरा क्लियर हो जाएगा और आपका इस्टोरिज प्रॉब्लम भी सॉल्फ हो जाएगा और दोस्तों हो सके तो आप SD Card जो है वह भी जरूर से यूज़ कर लेना ठीक है तो बस इतना सा काम आपको कर लेना है उसके बार storage problem solve हो जागा तो आज की इस वीडियो बड़ो से बस इतने टेंक्स पर वाचिंग